भारत दुनिया की सबसे अधीक सोने की खपत वाला देश है। उत्पादक राज्य है। करनाटक के मौजूद खदानों से निकलता है। करनाटक का कुलार गोल्ड फिल्ड देश की सबसे बड़ी सोने की खदान माना जाता है। इसके अलावा हसन, धरवार और रायचूर जिले से भी सोना भारी मात्रा में निकलता है। सर्वे की रिपोर्ट के मुताबिक करनाटक से 17 लाग टन से अधिक सोने का अयस्क भंडार निकलता है। वह इस लिस्ट में दूसरे नंबर पर अंध्रप्रदेश का नाम है, जहां सोने का सबसे जादा उत्पादन होता है। सर्वे की रिपोर्ट के मुताबिक जार्खन हर साल करीबन 344 किलो टन सोने का उत्पादन करता है। राज में जादतर गोल्ड स्वर्ण रेखा नदी के पास मिलता है, गोल्ड नदी के रेत में जलोड की रूप में पाया जाता है। जार्खन में सिंग भूमी पर सोना तट घाटी के रूप में भी सोना मिलता है। इसके अलावा मौझुता समय में केरल में भी सोने का भारीत पादन होता है राज के पुन्ना, पुझा और छवियार पूझा नदी के पास के इलाज़ों में भारी मात्रा में सोना पाया जाता है भारत में सोने के खनन का बेहद पुराना इतिहास है वल्ज गोल्ज काउंसलिंग के मुताबिक दुनिया में जब से सोने के खनन की शुरुवात हुई इसके बाद से दो लाग टन से अधिक सोना यहां से निकाला जा चुका है आपको बता दी के जियलोजी डिपार्टमेंट के सर्वे की मुताबिक देश में मौजूद कुल सोने में 44 प्रतीशत हिस्सेदारी बिहार की है सर्वे की मुताबिक गोल्ज की मात्रा 2230 लाग टन के करीब हो सकती है जरान बियार के जमुई जिले में सबसे अधिक सोने की भंडार से सोने का उत्पादन होता है यहां करीब 27.166 सोने का भंडार है जमुई के करमटिया, जहाजा और सोनों के इलाकों में गोल्ड का भाड़ी भंडार है सर्वे की रिपोर्ट के मताबिक गोल्ड निकालने के लिए वहां एक टीम का भी चयन किया जा चुका है वहीं पिछले कुछ सालों में देश के कई इलाकों में सोने की ख़दारों की भी खोज की गई लाइब सिटीज के लिए गोविन सिंग की रिपोर्ट